हेलो मेरे एग्जाम वॉरियर्स, मैं Deepa Verma Abhipsa education for excellence के इस एग्जाम सीरीज मिशन 2023 में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि हम अपने मार्च मिशन में निकल चुके हैं और हम तैयारी क्या कर रहे हैं, अपनी 10वीं और 12वीं बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी की, है ना। और आ, हम इस लेक्चर में क्या पढ़ने वाले हैं, सामाजिक विज्ञान। तो बच्चों, हमने पिछले इकाई 1 और इकाई 2 को कंप्लीट कर चुका है, है ना। इकाई 1 क्या था हमारा, विकास संबंधित था, और इकाई 2 क्या था हमारा, प्रथम विश्व युद्ध, जिसमें हमने 9 अंकों के इकाई 1 से और 4 अंकों के प्रश्न इकाई 2 से कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज हम आ गए हैं अपने इकाई 4 पर। किसमें, इकाई 4 पर, जिसमें 3 अध्याय हैं आपके। पहला है कृषि, दूसरा दो विश्व युद्धों के बीच रूसी क्रांति और महामंदी, तीसरा है मुद्रा एवं साख, है ना। ये आपका आता है ज्योग्राफी से, ये आपका आता है हिस्ट्री से, ये आता है आपका इकोनॉमी से, है ना। तो इस इस इकाई से बच्चे देखना, 1 मार्क्स के, 2 मार्क्स के और चार सॉरी 5 मार्क्स के क्वेश्चन है ना। ये 4 मार्क्स नहीं है, 5 मार्क्स के क्वेश्चन है। कितने कितने के, 1, 2 और 5 मार्क्स के क्वेश्चन, जिसमें 1 मार्क्स के 3 क्वेश्चन, 2 मार्क्स का 1 क्वेश्चन और 5 मार्क्स का 1 क्वेश्चन, ठीक है। तो ये जो 5 मार्क्स का क्वेश्चन है ना बच्चे, वो इस चैप्टर से आएगा, मुद्रा एवं साख। तो जब मैं ये चैप्टर पढ़ाऊंगी तो आपको पूरे 5 मार्क्स के क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कराऊंगी। बाकी 1 और 2 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे जो इन दोनों जगह से आएंगे, ठीक है। एमसीक्यूज के फॉर्म में हो जाएंगे, सही मिलाओ, सही जोड़ी मिलाओ, खाली स्थान हो, या 2 मार्क्स का एक क्वेश्चन, वो ये दोनों चैप्टर से आएगा, है ना। तो हमें इस पूरे इकाई को इस तरीके से देखना है, ठीक है। तो क्या 3 2 5, 5 5 10, इस इकाई से टोटल 10 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो ये 10 मार्क्स का क्वेश्चन है, अच्छा खासा चैप्टर है, ठीक है। तो इसको उस तरीके से तैयारी करनी है, ठीक है। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, अपना अध्याय 3 कृषि, ठीक है। ये जो कक्षा 10वीं के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत आपके ज्योग्राफी भूगोल का पार्ट है, ठीक है बच्चे। तो चलो हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये देखो क्या है, ये पूरे चैप्टर का रोड मैप। मैं बोलती हूँ ना कि आपको रोड मैप के थ्रू पढ़ाना है, कैसे पढ़ना है पूरे। पहले क्या करना होता है आपको, पूरे चैप्टर को क्या करो आप रोड मैप के अकॉर्डिंग करो, पूरे चैप्टर को समराइज ले लो। तो जब एग्जाम में आपको अगर टॉपिक पता भी नहीं होगा, या तो ऐसा होता है ना कि यार यार मेरे को समझ नहीं आ रहा, तो आप क्या कर सकते हो, इतना भी याद कर लो, है ना। तो आप एग्जाम में क्या हो सकता है, कई चीजों के आंसर दे पाओगे, ठीक है। तो इस चैप्टर में क्या पढ़ना है हमें, भारत में फसल, है ना, जिसमें भारत में फसल ऋतु कितने प्रकार की होती है भाई, 3 प्रकार के। ऋतु के आधार पर फसल वही है ना। फिर कृषि के प्रकार, ये हम आपको जब चैप्टर पढ़ाई थी मैं आप, है ना, जिन बच्चों को मैंने पढ़ाया था उनको पूरा बताया था कृषि के प्रकार क्या होते हैं, कितने प्रकार के हमारे भारत में कृषि की जाती है, ठीक है। फिर भारत में फसल उत्पादन कि कौन सी फसलों का उत्पादन कितना होता है, कौन से फसल में हम ज़्यादा हैं, कौन से फसलों का काम जो उत्पादन है वो कम होता जा रहा है, ठीक है। फिर फसल में वृद्धि, अगर हम फसल इतनी जनसंख्या बढ़ रही है तो क्या है, हमें क्या करना होगा, फसल में भी वृद्धि करनी होगी, है ना। तो उसके लिए क्या क्या ऐसे डायमेंशन है जिसको हमें अपनाना ही चाहिए।
फिर भूमंडलीकरण एवं भारतीय कृषि, है ना, तो इसको देखेंगे कि भूमंडलीकरण का भारतीय कृषि पर क्या प्रभाव पड़ता है। ठीक है बच्चे, तो ये आपको पूरा चैप्टर है, है ना। इसमें जब इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करूं तो क्या देखना है आपको, ऋतु के आधार पर फलत फसल बोला जाए तो खरीफ फसल, रबी फसल और जाय-, जायद फसल। ठीक है, इतने ही तीनों, ये तीनों अच्छे से देख लेना, आपके एमसीक्यू और 2 मार्क्स के क्वेश्चन पूरे बन जाएंगे, है ना। फसल में वृद्धि में, फसल में वृद्धि कैसे करोगे, है ना, तो या तो आप उत्पादन बढ़ाओगे, या तो आप जमीन बढ़ाओगे, या तो क्या करोगे, पानी अधिक दोगे, है ना। जिससे क्या होगा, केवल एक माह एक सीजन में नहीं, हम बाकी 3 सीजनों में भी क्या कर सकते हैं, फसल उत्पादन कर सकते हैं। ठीक है बच्चे, तो आपको ये पूरा समझना है। ठीक है, भूमंडलीकरण मतलब क्या है, एक देश की चीजें दूसरे जगह जा रही है। समझ लो मैं ये पेन यूज कर रही हूँ तो ये पेन भारत की नहीं होगी, हो सकता है ये ऑस्ट्रेलिया से आई होगी, है ना। हमारे जो अनाज उगाए जा रहे हैं वो हमारे, हम लोग तो खा ही रहे हैं, लेकिन वो क्या होगा, अमेरिका के लोग भी, लोग भी खा रहे होंगे। तो यही क्या होता है, भूमंडलीकरण। तो इस भूमंडलीकरण का भारतीय कृषि पर क्या प्रभाव है, इसको आपको देखना होगा। ठीक है, तो ये पूरा चैप्टर समझ आया। चलो अब आगे हम क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन, आपके आसपास फसल उत्पादन में ऋतुवार भिन्नता किस प्रकार की होती है, तालिका बनाकर प्रस्तुत करें, या जायद फसल के 2 नाम लिखिए, ये 2 मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है, या खरीफ रबी जायद फसलों का विवरण उदाहरण सहित दीजिए। इस क्वेश्चन में आपके पूरे फसल कंप्लीट हो जाएंगे, है ना। इस क्वेश्चन का एक आंसर देखेंगे, इससे पूरे आपके क्या हो जाएंगे, क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे। चलो जैसे देखते हैं, ग्र-, वर्षा ऋतु में क्या आता है भाई, खरीफ फसल, शीत ऋतु में रबी फसल, ग्रीष्म ऋतु में जायद फसल। ठीक है, तो बताइए भारत में कितने प्रकार की मुख्यतः ऋतु है, 3। कौन कौन सी, मानसून, वर्षा ऋतु, शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, है ना। ये ऐसा ही साइकिल होता है, जून जुलाई में वर्षा होती है, है ना। उसके बाद क्या होता है, अक्टूबर नवंबर से शीत ऋतु आता है, फिर मार्च अप्रैल से क्या हो जाता है, ग्रीष्म ऋतु। तो यही है, जब वर्षा ऋतु आएगी तो हम कौन सी खेती करेंगे, खरीफ फसल, शीत ऋतु आएगी तो रबी फसल, और जब ग्रीष्म ऋतु आएगी तो क्या करेंगे, जायद फसल। ठीक है, तो ऋतु पता चल गए, फसल पता चल गए। अब इन फसलों में हम कब होते हैं, कब क्या करते हैं, चलो ये देख लेते हैं। ठीक है, फसल के प्रकार, पहला फसल कौन सा है, खरीफ फसल। ठीक है, बुआई का समय क्या होगा भाई इसका, मानसून के आगमन के साथ, मतलब जून जुलाई के समय। ठीक है बच्चे, कटाई सितंबर अक्टूबर में होगी। मुख्य फसल क्या क्या है, धान, बाजरा, मक्का, ज्वार। बोलो धान, बाजरा, मक्का, ज्वार। फिर से बोलो धान, बाजरा, मक्का, ज्वार। ठीक है, ये कौन सी फसल है, खरीफ फसल। कब बोते हैं भाई, मानसून के आगमन के साथ। मानसून कब आता है भाई, जून जुलाई में। काटेंगे कब, जब मानसून खत्म हो जाएगा पूरा, तो कब काटेंगे भाई, सितंबर अक्टूबर में। ठीक है, जायद फसल में कौन कौन से फसल आते हैं, सॉरी खरीफ फसल में कौन कौन से फसल आते हैं, धान, मक्का, बाजरा, ज्वार। ठीक है, ये याद हो गया आपको। 1 मार्क्स से क्वेश्चन, टू, टू मार्क्स से क्वेश्चन इसी से आएंगे। ठीक, आगे रबी फसल, शीत ऋतु। शीत ऋतु कब आती है भाई हमारे यहाँ, अक्टूबर नवंबर के बीच में, है ना। तो कब होगा और इसको कटाई कब करेंगे भाई, अप्रैल मई के समय। ठीक है, इसमें क्या आते हैं, गेहूं, जौ, चना, मटर। ठीक है, फिर से बोलो रबी फसल के बुआई कब होती है, शीत ऋतु अक्टूबर से दिसंबर के बीच, जब जैसे ही हम खरीफ फसल को काटते हैं रबी फसल की उगाना शुरू कर देते हैं।
इसकी कटाई कब की जाती है? ग्रीष्म में, मतलब अप्रैल से मई के बीच। मुख्य फसल क्या है? गेहूं, जौ, चना, मटर, ठीक है। अब आता है आखिरी जायद फसल। ये कब है? गर्मी के टाइम, मतलब जब पानी बहुत कम होता है तब कौन सी फसल होती है? जायद, मतलब मार्च अप्रैल में। और इसको काटा कब जाता है? मई जून में। इसमें क्या तरबूज, ककड़ी, खीरा, मूंग, ये जो हम गर्मियों में बहुत खाते हैं ना भाई, समझ लेना ये गर्मी की फसल है, ठीक है। तो आपने ये समझ लिया बुआई का समय क्या है, कटाई का समय क्या है, मुख्य फसल। और इसके बारे में आपको एक एक लाइन लिख के, अगर आप मैक्स टू मैक्स पांच मार्क्स के क्वेश्चन में बहुत कम है क्या है, अगर आता है तो आपको ये चार्ट बना के इसके बारे में दो दो लाइन लिख देनी है, बस पूरा आंसर आपका तैयार हो जाएगा, ठीक है। टू मार्क्स में भी किसी एक के बारे में पूछेगा तो आपको इतना बता देना है, या तो वन लाइनर ही होगा, खाली स्थान में पूछ दिया जाएगा, सही जोड़ी मिलाओ, या तो आपके वन सीक्यू में। तो इतना अच्छे से ये चार्ट को कर लोगे, ये पूरा क्वेश्चन तैयार हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। कृषि उत्पाद बढ़ने के लिए क्या-क्या किए जा सकते हैं, मतलब कृषि का उत्पाद मतलब हमें क्या है, हमें प्रोडक्शन बढ़ाना है, ठीक है। उत्पादकता में वृद्धि का उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है। मतलब पहले ये देखेंगे कि हम वृद्धि कैसे कर सकते हैं फसल में, फिर उत्पादकता में वृद्धि पर उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। तो उत्पादन ही तो करना है फ्रेंड्स, हमें फसल की वृद्धि के बारे में बात करनी है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। फसल में वृद्धि। विगत साठ वर्षों में भारत में फसलों के उत्पादन में वृद्धि हुई है। फसलों के उत्पादन में वृद्धि के कुछ आधारभूत कारण हैं। क्या है भाई जिसकी वजह से फसल में वृद्धि हुई है? पहला क्या है? नीरा बोए गए क्षेत्र में वृद्धि। दूसरा सिंचित भूमि में वृद्धि। तीसरा उत्पादकता में वृद्धि, ठीक है भाई। नीरा बोए गए क्षेत्र में वृद्धि ये कैसे हो सकता है कि हम क्या चीज बढ़ाएं कि फसल उत्पादन में वृद्धि हो जाए? तो देखो बच्चों, ठीक है, किसी एक किसान के पास एक एकड़ भूमि है, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, दस समझ लो दस केजी धान उग रहा है। अब इसको अगर एक्स्ट्रा भूमि मिल जाए एक एकड़ और, तो दस किलो और बढ़ बढ़ाएगा, तो टोटल कितने हो गए, ट्वेंटी केजी, ठीक है। तो क्या है वो उसके पास अभी दस किलो उगा पाया था, अब कितना उगाएगा, बीस किलो। तो क्या हुआ, यही है नीरा बोए गए क्षेत्र में वृद्धि। ये कैसे हो सकती है भाई, अभी संभव है क्या कि आप क्षेत्र खेत को बना नए जगह बना सको, भवनों को शहर को हटा दो? तो ये बहुत कम संभावना है, क्योंकि भारत में क्या है, जन जो भू क्षेत्र है वो एक लिमिटेड है। तो आप कौन से, क्या आप वन काटोगे अब खेत बनाने के लिए? नहीं, क्योंकि वन को भी हमें क्या करना है, संरक्षण करना है, है ना। इसलिए क्या है इस ये अब जो पॉइंट हो जाता है कि हमें भूमि में बढ़ोतरी करें, ये बहुत कम होगा, ठीक है। अगला क्या है, सिंचित भूमि में वृद्धि। सिंचित भूमि में वृद्धि मतलब देखो हमारे यहाँ जो हमारा जो भारत है उसे कृषि का मुख्य क्या है कि ये क्या है, मानसून आधारित कृषि है, है ना। यहाँ अधिकतर जो जन, जगह पे है वो मानसून पर ही कृषि की जाती है। और जो खरीफ फसल है, खरीफ फसल मतलब मानसून, उसके बाद कौन सा आता है, रबी फसल। तो जब रबी फसल है वो उन्हीं जगहों पे ज्यादा की जाती है जहाँ सिंचाई की सुविधा हो, है ना। जैसे ये ए गांव वाले हैं और ये बी गांव वाले, ठीक है। तो इनके पास सिंचाई की कोई सुविधा नहीं है, ठीक है। तो ये कब बोएंगे भाई? केवल मानसून में। अब इनके पास सिंचाई की सुविधा है तो ये मानसून में बारिश हुई तब तो बोएंगे, लेकिन उसके बाद भी क्या है, शीत ऋतु में भी क्या करेंगे, ये फसल बोएंगे। तो ये दो बार उगा रहे हैं, है ना। और उसके बाद ये जायद की भी फसल लेंगे क्योंकि इनके पास सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है। तो जब सिंचाई की सुविधा उपलब्ध होगी तो क्या करेंगे, ये एक मौसम में नहीं तीनों मौसम में क्या करेंगे, फसल उगाएंगे। तो इससे क्या होगा, तीनों मौसम में फसल होगा तो क्या होगा, फसल उत्पादन में वृद्धि होगी, ठीक है बच्चे। तीसरा है उत्पादकता में वृद्धि, ठीक है भाई, जगह उतना ही है, सिंचाई की सुविधाएं उतनी है। अब उत्पादकता के मतलब हम एक अगर 10 किलो उगा रहा है तो उसको 15 किलो उगाना है, तो ये कैसे होगा भाई? तो हम क्या करेंगे, उन्नत बीजों का प्रयोग करेंगे, कीटनाशकों का प्रयोग करेंगे जिससे हमारा जो फसल है वो खराब ना हो, उर्वरकों का प्रयोग करेंगे जिससे अच्छी फसलें उगे, सिंचाई को अच्छे मेथड अपनाएंगे, तो ये सबसे क्या होगा, उत्पादकता में वृद्धि होगी बच्चे, ठीक है। तो क्वेश्चन देखो, उत्पादकता में वृद्धि का उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? उत्पादकता में वृद्धि से उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ेगा कि जो हमारी उत्पादन मात्रा है वो वृद्धि होगी, लेकिन उसके साथ ही क्या होगी, उसकी हो सकती है क्वालिटी क्या होगी, कुछ समय बाद कम होने लगे। अगर आप बहुत ज़्यादा उर्वरक यूज़ करेंगे तो क्या होगा, भूमि की उर्वरकता क्षमता कम होगी, कीटनाशकों प्रयोग करने से भूमि में rasaayan तत्व बढ़ेंगे, सिंचाई ज़्यादा करने से क्या होगा, भूमि की लवणीय क्षमता बढ़ जाएगी। तो ये सब क्या होगा, उसमें कहीं ना कहीं बाद में निगेटिव इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। अगर उत्पादकता में वृद्धि की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा उत्पादकता हमने जब हरित क्रांति लाया था तो किसमें की थी, गेहूं में, ठीक है। हरित क्रांति क्या था भाई, उन्नत प्रकार के बीजों का उपयोग करना, आधुनिक कृषि का उपयोग करना, ये सब क्या थी, हमारे हरित क्रांति के द्वारा की गई थी, ठीक है। तो ये समझ आया, चलो आगे बढ़ते हैं। क्या औद्योगिक व्यवस्था पर किसानों की निर्भरता बढ़ती जा रही है? बिल्कुल, क्योंकि वो अब क्या औद्योगिकरण होता जा रहा है, मतलब हम क्या जो कृषि की पद्धति है उसमें क्या है, बहुत ज़्यादा मशीनीकृत चीज़ों का उपयोग कर रहे हैं, जैसे सिंचाई के लिए हम कर रहे हैं कीटनाशक, उर्वरक, तो ये क्या है, औद्योगिक व्यवस्था है, जिसके कारण क्या है, हम अब क्या है, जो कृषि पारंपरिक कृषि से क्या है, आधुनिक कृषि की ओर तब्दील हो रहे हैं, ठीक है। तो आपको अगर ये आंसर आता है तो आपको अपने शब्दों में इसी इन्हीं चीज़ों को लेकर लिखना होगा, ठीक है बच्चे। आगे बढ़ते हैं। विकसित देश अपने किसानों को अनुदान देते हैं, इसका भारतीय कृषि पर क्या प्रभाव है? ठीक है, अनुदान क्या होता है भाई? अनुदान वो होता है कि जैसे आप टैक्स लेते हैं, हम टैक्स देते हैं गवर्नमेंट को, है ना, कि हम कोई सेवा प्रयोग कर रहे हैं, है ना, या हमारी इनकम अच्छी है तो क्या करते हैं, हम गवर्नमेंट को टैक्स देते हैं। उसी प्रकार क्या होती है, हम कुछ उत्पादन करते हैं तो क्या होती है, उसको सुरक्षित करने के लिए या उसका सही मूल्य मिल पाए इसलिए क्या कर सकती है गवर्नमेंट, क्या करती है, उनको अनुदान देती है कि उनके जो मार्केट है उनमें क्या है, उनके जो प्रोडक्ट है वो अच्छे से बिक पाए, इसके लिए क्या करती है गवर्नमेंट क्या करती है, उनको अनुदान देती है, ठीक है। तो क्या है, जो विकसित देश है, हमारा देश क्या है, भारत विकासशील देश है। विकसित देश बोला तो क्या होगा भाई, अमेरिका, ब्रिटेन, रशिया, ये सब क्या है, विकसित देश है, है ना। तो ये क्या करते हैं, अपने किसानों को अनुदान देते हैं। अब अनुदान देने से होता क्या है भाई, देखो विकसित देशों की सरकारें द्वारा अपने किसानों को भारी मात्रा में अनुदान दिया जाता है। विकसित देशों के विकसित देशों के द्वारा दिए जाने वाले अनुदान के कारण वहां के किसानों की फसल लागत कम या नहीं के बराबर हो जाती है, ठीक है। फसल लागत कम होने से विकसित देशों के कृषि उत्पाद अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सस्ते हो जाएंगे, इस कारण अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इसकी मांग अधिक होती है। मतलब भारतीय कृषि पर प्रभाव क्या है भाई, भारतीय कृषि पर प्रभाव ये होगा कि अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में हमारे जो कृषि उत्पाद है उसके दाम महंगे होंगे, जिससे इसकी मांग कम होगी, ठीक है। तो क्या होता है अनुदान देने से भाई, अनुदान दे रहे हैं, अगर वो उसका जो कृषि लागत है उसको सौ रुपए है, ठीक है, और गवर्नमेंट ने वहां की उसको क्या कर दिया, पचास रुपए अनुदान दे दिया। अब ये इसको पचास रुपए तो गवर्नमेंट ने दे दिया, तो अब इसकी लागत कितनी हो गई, केवल पचास रुपए। तो ये क्या करेगा, अब इसको सौ रुपए में ही बेच देगा। सौ रुपए में बेचा तो क्या हुआ, इसकी मार्केट रेट कम हो गई। वहीं अगर हमारे यहाँ भारत में देखोगे सौ रुपए इसकी लागत थी, इसको कोई लागत नहीं, इसको कोई अनुदान नहीं मिला, तो ये बेचेगा कितने में, डेढ़ सौ रुपए में, है ना। लेकिन इसको तो लागत पचास थी इसलिए इसने सौ में ही बेचा, लेकिन हमने कितने में बेचेंगे, डेढ़ सौ रुपए में। तो इसकी जो मूल्य है क्या हुआ, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कम हो गई, हमारा मूल्य क्या हुआ, बढ़ गया। इस वजह से जो मांग है वो हमारे क्या है, कम हो जाते हैं, और उनकी मांग क्या होती है, अधिक होती है, ठीक है। तो यही क्या होती है, विकसित देशों का जब अनुदान देते हैं तो अन्य देशों पे इफेक्ट पड़ता है बच्चे, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से लिख भी देंगे ना, बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, नलकूप द्वारा अत्यधिक सिंचाई के क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं। क्या परिणाम होंगे भाई, जल स्तर नीचे चला जाएगा, जो भूमि है वो क्या लवणी हो जाएगी, क्योंकि लवण जो है नीचे के है ना, लवणी क्षमता होती है, वो ऊपर आ गई तो परत बैठ जाएगी, ठीक है। जल स्तर नीचे हो जाएगा, नलकूप सूख जाएंगे, हो सकता है कुछ क्षेत्रों में पानी की कमी हो जाएगी। तो ये सब क्या होंगे, जब नलकूप द्वारा हम अत्यधिक सिंचाई करेंगे तो उसके दुष्परिणाम होंगे, ठीक है। आगे, भूमंडलीकरण का क्या अर्थ है। भूमंडलीकरण मतलब क्या है, जैसे आप फोन यूज कर रहे हैं, है ना, चलो कोई भी एक फोन होगा, हो सकता है वो चाइना से बन के आया होगा, बाहर जापान से बन के आया होगा, तो जो फोन यूज कर रहे हैं वो भी क्या है, दूसरे देश से बनकर आया है ना। सिमिलरली हमारे यहाँ से कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं, देशी प्रोडक्ट, वो क्या होते हैं, दूसरे देशों में जाते हैं। तो वही क्या है, भूमंडलीकरण, मतलब आपकी बनी हुई, आपके यहाँ की बनी चीजें दूसरे देश में जाएंगी और दूसरे देशों की बनी हुई चीजें क्या होती है, हमारे देशों में आएंगी। तो यही क्या होता है, ग्लोबलाइजेशन, भूमंडलीकरण, ठीक है। देखो भूमंडलीकरण का आशय किसी देश की अर्थव्यवस्था का विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ समन्वय। अर्थव्यवस्था मतलब क्या है, सामानों का क्या है, आयात वायात, आयात और निर्यात। आयात निर्यात मतलब वो क्या होगा, हम कोई चीज खरीदेंगे और कोई चीज बेचेंगे, तो यही क्या होता है, खरीदना और बेचना ही क्या है, अर्थव्यवस्था, ठीक है। तो इसका मुख्य उद्देश्य व्यापार अवरोधों को कम करना, जिससे वस्तुओं का विभिन्न देशों में बेरोक टोक आदान प्रदान किया हो, किया या व्यापार हो सके। सिंपल सी बात है, भूमंडलीकरण का मतलब क्या है कि आपके यहाँ की बनी चीजें दूसरे देशों में आसानी से बिक सके और दूसरे देशों की बनी हुई चीजें आपके देश में आसानी से आ सके, यही क्या है, भूमंडलीकरण, ठीक है। चलो आगे आते हैं, कृषि नहीं होने पर आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसकी चर्चा आप करनी है, मतलब इसका आंसर आप खुद देंगे। कृषि नहीं होगा तो क्या होगा, उत्पादन ही नहीं होगा, उत्पादन अनाज उत्पादन नहीं होगा तो हम खाएंगे क्या, है ना। तो ये दो मार्क्स के ज्यादा ज्यादा क्वेश्चन आएगा, तो इस आंसर को बच्चे आपको अपने शब्दों में लिखना है। हरित क्रांति किसे कहते हैं? हरित क्रांति का मैंने बताया था ना, उत्पादकता में वृद्धि के लिए क्या हमने हरित क्रांति लाई, जिसमें क्या किया हमने अच्छे हाई यील्ड बीजों का प्रयोग किया, मतलब उन्नत और संकरित बीजों का उपयोग किया। तो ये वही क्या बता रहा है, हरित क्रांति से अभिप्राय कि सिंचित व असिंचित कृषि क्षेत्रों में अधिक मात्रा में उपज कर संकर व बोन बीजों का इस्तेमाल करके कृषि उत्पादन में वृद्धि करना। हरित क्रांति से ही भारत में कृषि के क्षेत्र में अत्यधिक वृद्धि हुई, साथ में ही कृषि में हुए सुधार के चलते कृषि का उत्पादन क्षमता बढ़ी। मतलब क्या हुआ, हरित क्रांति से क्या हुआ, एट लास्ट उत्पादकता में वृद्धि हुई। कैसे हुई भाई, हमने सिंचित क्षेत्रों या असिंचित क्षेत्रों में क्या किया, हमने अच्छे बीजों का उपयोग किया, तो यही क्या था, हरित क्रांति था, ठीक है बच्चे, आपको इतना ही आंसर लिखना है, ठीक है। तो हरित क्रांति किससे संबंधित था, कृषि से संबंधित था। इसमें क्या किया गया, संकर बीजों का उपयोग किया गया। हरित क्रांति के द्वारा सबसे सर्वाधिक उत्पादन किस कौन से अनाज का हुआ, तो गेहूं का हुआ, ठीक है। आपको ये पॉइंट्स याद रखने हैं, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन में देखते हैं, फसल चक्र या शासवर्तन किसे कहते हैं। फसल चक्र मतलब समझ लीजिए एक ही खेत में क्या कर रहे हैं आप, दो अलग अलग टाइप के फसल उगा रहे हैं, ठीक है, या एक फसल उगाया फिर दूसरा डिफरेंट टाइप का फसल उगा रहे हैं, फिर अगले बार में दूसरे टाइप का। इससे क्या होगा, भूमि की उर्वरता क्षमता वृद्धि होगी। यही क्या होता है, फसल चक्र। चलो डेफिनेशन पढ़ो। फसल चक्र का मतलब है कि दो या दो से अधिक अलग अलग फसलें एक के बाद एक उगाई जाए, या किसी भूमि पर फसलों को पूर्व नियोजित कार्यक्रम के अनुसार अदल बदल कर उगाना फसल चक्र या शातवर्तन कहलाता है। इस विधि में दो अनाज वाली फसलों के मध्य एक फलीदार फसल जैसे मटर, सोयाबीन, चना, मूंग आदि लगाई जाती है। समझ लीजिए जैसे आपने धान की खेती की, उसके बाद आप क्या करोगे, मटर को उगा दोगे। मटर का उगाने से क्या होगा, जो मिट्टी की उर्वरता क्षमता है उसमें क्या होगा, वो वृद्धि होगी। फिर अगले अगले वाले फसल के लिए क्या होगा, आपको अधिक उर्वरक बाहर से नहीं डालना होगा, क्योंकि मिट्टी क्या हो जाएगी, खुद उर्वरक बन जाएगी। तो क्या करते हैं, फसल चक्र क्यों किया जाता है, मिट्टी की उर्वरकता क्षमता को बढ़ाने के लिए, ठीक है बच्चे। तो ये पूरा समझ लिए। तो यही हमारा पूरा चैप्टर का मैंने क्या है सारांश बताया, उसके रिलेटेड क्वेश्चन बताए, और चैप्टर से इतना ही आएगा। अगर आप इतना पढ़ लोगे फसलों के बारे में, उत्पादन के बारे में, हरित क्रांति, इसको कर लोगे तो इससे ज्यादा बाहर कुछ नहीं आने वाला। और इससे रिलेटेड क्या हो गया, आपके एमसीक्यूज आएंगे। तो चलो अब हम क्या करते हैं, अपने एमसीक्यूज को देख लेते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या है, भारत में वर्ष को फसलों के उत्पादन की दृष्टि से कितने ऋतुओं में विभाजित किया जाता है? कितने ऋतु में, मैंने बताया था तीन ऋतु, मानसून मतलब क्या है? वर्षा ऋतु, शीत ऋतु और ग्रीष्म ऋतु। तो इसके किसके कितने आधार हुए? तीन आधार पर। कितना किया जाता है भाई? तीन आधार। ठीक है, खरीफ फसलों में शामिल नहीं है। खरीफ मतलब क्या है भाई? जो मानसून आधारित फसलें हैं उसमें क्या धान, बाजरा, मक्का, ज्वार है ना, तो क्या नहीं है भाई? गेहूं नहीं है। तो इसका आंसर क्या होगा? ए। ठीक है, अगला, अधिक आर्द्रता और उच्च तापमान वाली फसलें किस ऋतु में होती है? अधिक आर्द्रता चाहिए रहती है और उच्च तापमान, ये कब होता है? हमारी गर्मी में। गर्मी में बहुत होता है ना, जब बारिश नहीं होती तो हमें गर सॉरी क्या कब होता है? मानसून में। कब उसमें क्या होता है? जब बहुत ज्यादा बारिश नहीं होती है तो क्या होता है, हम लोग बोलते हैं ना एकदम आज उमस उमस लगा थे, तो वो वही मौसम है। तो क्या होती है भाई ये? खरीफ फसल। ठीक है, आगे, हरित क्रांति से किस फसल की सर्वाधिक वृद्धि हुई? कुछ देर पहले ही बताया, किस, बताओ भैया जल्दी बताओ। गेहूं। ठीक, भारत में सर्वाधिक भूमि पर किस ऋतु में फसलें बोई जाती हैं? किस ऋतु में बोई जाएंगी भाई? हर जगह तो सिंचाई की सुविधा नहीं है, तो सबसे ज्यादा भारत में फसल किस पर आधारित है? मानसून पर। तो मानसून पे कौन सी फसल उगा जाती है भाई? खरीफ फसल। तो सबसे ज्यादा कहाँ कौन सी फसल होगी भाई? खरीफ फसल। ठीक है, छत्तीसगढ़ में बस्तर जिले में कर्तन दहन कृषि को कहते हैं, क्या कहते हैं भाई? मेरा नाम ले लेना, दीपा, दीपा कहते हैं। ठीक है, चलो आगे, खरीफ फसल का आगमन होता है, बताओ जल्दी, बहुत टाइम से बोल रही हूँ भाई। मकर संक्रांति के दिन मानसून के आगमन के साथ, उपयुक्त में से कोई नहीं, मानसून के वापसी के साथ। मानसून के वापसी मतलब शीत ऋतु, शीत ऋतु मतलब रबी फसल, खरीफ फसल मतलब मानसून के आगमन के साथ जून जुलाई। ठीक है, चलो आगे, आधुनिक कृषि के दुष्परिणाम है खाद का कम उपयोग, हम ज्यादा उपयोग कर रहे हैं, जीवों की हत्या नहीं, भूमि की कम उत्पादकता, भूमि में उपजाऊपन में वृद्धि नहीं, क्या होती है? भूमि में कम उत्पादकता। क्यों? क्योंकि हमने बहुत ज्यादा क्या rasaayan उपयोग करते हैं, सिंचाई करते हैं, इससे क्या होती है? भवन भूमि की जो उर्वरता क्षमता है वो और कम हो जाती है। उर्वरता क्षमता कम होगी मतलब क्या है? उत्पादकता उसकी कम होगी। ठीक है बच्चे, चलो अगले क्वेश्चन, भारत में 2010-11 की स्थिति में किस फसल का उत्पादन सर्वाधिक हुआ? किसका हुआ था भाई? गेहूं का। ठीक है, अगला, किस फसल का उत्पादन विगत वर्षों में घटा है? तो मोटे अनाज। ठीक है, तो बच्चे इतना ही क्वेश्चन देखोगे, ये इतना ही करोगे तो आपको कृषि चैप्टर से और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। आधा एक घंटा बस वीडियो को देख लोगे, इस आंसर को फ्रेमिंग कर लोगे, इसके बाद इस चैप्टर को आपको देखना ही नहीं पड़ेगा। एक दो बार सुन लो और जो चीजें सुनने रहती है ना वो बहुत अच्छे से याद आती है। और मैं लास्ट स्टार्टिंग में बताती हूँ ना, जो माइंड मैप, उसको देख लो एक बार अच्छे से, पूरा चैप्टर आपको क्या होगा, समराइज हो जाएगा। तो बच्चे हम क्या है अपने एग्जाम सीरीज मिशन 2023 में, ठीक है। तो आज हमने कृषि चैप्टर खत्म कर दिया और इससे इतना ही पढ़ना है, इसके आगे कुछ नहीं पढ़ना। अगर इसी को अच्छे से पढ़ लिए, दो से तीन बार सुन लोगे, नोट्स बना लोगे तो बस काफी, आधे एक घंटा इस चैप्टर को पढ़ो फिर खत्म है, है ना। तो ये क्या है हमारा एग्जाम सीरीज है जिसमें हम मार्च मिशन की तैयारी पे निकले हैं, ठीक है बच्चे। अगर आप अभी दसवीं में हैं और ग्यारहवीं में क्या सब्जेक्ट लेना है इसके बारे में कोई भी कंफ्यूजन है या किसी भी तरीके से आप करियर मार्गदर्शन चाहते हैं तो नीचे दिए हुए नंबरों पर कॉल कर सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं।
या आप 10वीं के बाद 11वीं में प्रवेश लेने जा रहे हैं, है ना, तो अगर आपको हमारी क्लासेस लेनी है या हमारी क्लासेस के साथ से जुड़ना है तो आप अभी से हमारी सीट बुक कर सकते हैं, ठीक है बच्चे। ये लिमिटेड रहेगी रायपुर में, ठीक है। तो आपको किसी भी तरीके से हमसे जुड़ना है या कोई भी क्वेरीज है एग्जाम रिलेटेड, करियर रिलेटेड, तो आप नीचे दिए नंबरों से जुड़कर हमसे बात कर सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक बच्चे, अपने exam ki taiyari आप अच्छे से करते रहे।